सुप्रभात बच्चों, हिंदी की ई लर्निंग कक्षा में आप सभी का स्वागत है। मैं सविता आज आप सभी को हिंदी के पाठ्य पुस्तक से पाठ दो, एक पौधे की समुद्र यात्रा नामक पाठ का अध्ययन कराने जा रही हूँ। बच्चों, इस पाठ के माध्यम से यह बताया जा रहा है कि किस प्रकार सम्राट अशोक ने एक छोटे से राज्य कलिंग पर चढ़ाई करके उसे अपने राज्य में मिलाया और इस दौरान बहुत से लोग मारे भी गए थे और यह सब देखकर सम्राट का मन जो है वो द्रवित हो गया था। फिर उसने बौद्ध धर्म को अपना लिया और एक छोटे से पौधे के माध्यम से पूरे भारत में बौद्ध धर्म का प्रचार भी किया। तो चलिए अब हम इस पाठ का अध्ययन करेंगे और इस पाठ के माध्यम से जानेंगे कि इस छोटे से पौधे का नाम क्या था। तो चलिए अब हम पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं।
पाठ दो, एक पौधे की समुद्र यात्रा। बच्चों, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि ये कहानी जो है एक पौधे की समुद्र यात्रा से शुरू हुई है। बच्चों, आज समुद्र पार करने के लिए हमारे पास तेज गति से उड़ने वाले हवाई जहाज़, समुद्र की लहरों पर दौड़ने वाले बड़े बड़े जहाज़ और समुद्र के भीतर चलने वाली पनडुब्बियाँ हैं। पर एक समय ऐसा भी था कि जब ये साधन उपलब्ध नहीं थे, यानी कि ये सारी चीज़ें उस समय उपलब्ध नहीं थीं और उस समय लोग जो है समुद्र पार करने के लिए बड़ी बड़ी नारी चीज़ें नहीं थीं, हवाई जहाज़ जहाज़, समुद्री जहाज़, ये चीज़ें नहीं थीं तो उस समय लोग पैदल यात्रा करते थे और समुद्र पार करने के लिए वे बड़ी बड़ी नौकाओं का सहारा लेकर के एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे। उसी प्राचीन भारत में एक पौधे ने समुद्र यात्रा करके कुछ ऐसा चमत्कार कर दिया था कि भारत की धर्म संस्कृति को दूर दूर तक फैला दिया। तो चलिए इस पाठ में हम उस चमत्कारिक यात्रा के विषय में जानते हैं। आज से लगभग 2200 वर्ष पुरानी बात है। तब न तो हवाई जहाज़ थी और न ही रेल वगैरह, यानी रेलगाड़ियाँ वगैरह चलती थीं। और समुद्र पार करने के लिए भी बड़ी बड़ी नौकाओं का सहारा लिया जाता था। लोग या तो पैदल यात्रा करते थे या पालकियों में ले जाया करते थे। कुछ लोग घोड़ों पर तो कुछ हाथियों पर भी सवारी करके यात्रा अपनी पूरी करते थे।
उस समय मगध साम्राज्य में सम्राट अशोक नामक राजा जो थे, वो राज्य करते थे और उन्होंने अपने राज्य की सीमा पर स्थित एक छोटे से राज्य कलिंग को अपने राज्य में मिलाने के लिए उस समय उन्होंने चढ़ाई कर दी थी, यानी कि आक्रमण कर दिया था। उस छोटे से राज्य कलिंग को अपने राज्य में मिलाने के लिए उन्होंने कलिंग पर आक्रमण कर दिया था और उस समय बहुत ही घमासान युद्ध हुआ। इस लड़ाई में एक लाख से अधिक लोग मौत के घाट उतार दिए गए थे, यानी कि बहुत से लोग जो हैं वो मृत्यु को प्राप्त हो गए थे। डेढ़ लाख लोगों को बंदी बना दिया गया था और अशोक यह नरसंहार देखकर बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गए थे। उन्होंने अपनी तलवार को तोड़कर नदी में फेंक दिया और तब से उस नदी का नाम दया हो गया। अशोक बहुत ही दयालु स्वभाव के थे। उन्होंने जब युद्ध किया, यानी कलिंग को जब जीतने के लिए उन्होंने उस छोटे से राज्य को अपने राज्य में मिलाने की और ये सब नरसंहार देख करके अशोक जो है वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गए थे, यानी उनका मन जो था वो बहुत ही द्रवित हो गया था। और ये सब देख करके उन्होंने क्या निश्चय किया कि वो आज के बाद, यानी उस समय के बाद से वो युद्ध वगैरह नहीं करेंगे। इस युद्ध के बाद अशोक के मन में इतना ज़्यादा पछतावा हुआ कि वह राजपाट छोड़कर भिक्षु बन गए। राजमुकुट और राजवस्त्र को त्याग कर उन्होंने पीत चीवर पहन लिया। पीत चीवर का मतलब होता है कि पीला वस्त्र। जो भी राजपाट थे वे छोड़कर वो भिक्षु बन जाते हैं और राजमुकुट और जो भी राजवस्त्र होते हैं वो त्याग कर वे पीला वस्त्र धारण कर लेते हैं। वह बौद्ध बौद्ध धर्म के अनुयायी बन गए थे। अशोक के पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा दोनों ने भी बौद्ध धर्म को अपना लिया। अशोक यानी अपने पिता को देखकर उन्होंने भी, यानी उनके पुत्र ने और उनकी पुत्री ने भी बौद्ध धर्म को अपना लिया। महेंद्र ही आगे चलकर महिंद के नाम से प्रसिद्ध हुए। एक दिन अशोक ने दोनों से कहा कि जाओ, सद्धर्म का संदेश लेकर भारत के दक्षिण छोर पर पहुंचो। फिर नौका से समुद्र पार कर दक्षिण के अन्य देशों और द्वीपों में भी पहुंचो।
अशोक जो हैं, उन दोनों को आदेश देते हैं कि जाओ और सद्धर्म का संदेश लेकर भारत के दक्षिणी छोर पर पहुंचो और फिर नौका से समुद्र पार कर दक्षिण के जितने भी देश हैं, वहाँ पर भ्रमण करो और द्वीपों में भी भ्रमण करो और वहाँ पर बौद्ध धर्म का पालन करो। महिंद ने पूछा, अपने साथ मैं तथागत के कौन से चिन्ह लेकर के जाऊँ? मतलब मैं जाने को तो तैयार हूँ, लेकिन अपने साथ ऐसी कौन सी चीज़ लेकर के जाऊँ? उन दिनों तक महात्मा बुद्ध की मूर्तियों की पूजा नहीं होती थी। उनके चिन्ह की पूजा होती थी, जैसे उनके पैरों के निशान या उनका भिक्षा पात्र या ऐसी ही कोई अन्य वस्तु जिसे वो ले जा कर के ये वहाँ पर दिखाते कि ये अशोक ने उनसे कहा, जिस वृक्ष के नीचे बैठकर भगवान बुद्ध ने तपस्या की थी और ज्ञान प्राप्त किया था, उसी वृक्ष से उत्पन्न एक पौधा ले जाओ। बच्चों, उस वृक्ष का क्या नाम था? बोधि वृक्ष। बोधि वृक्ष नाम का ये छोटा सा जो पौधा था, बोधि वृक्ष से उत्पन्न पौधा महेंद्र जो थे वो अपने साथ लेकर के दक्षिण की ओर चल देते हैं। महिंद ने कई पर्वत लांघे, नदियां पार की और अंत में वह हिंदुस्तान के दक्षिणी छोर पर पहुँच गए। सामने उन्हें बहुत सारी मुश्किलों का सामना भी करना पड़ा, जैसे सागर वगैरह उन्हें पार करने पड़े और बहुत सी मुश्किलों का भी उन्हें सामना करना पड़ा। महिंद एक बड़ी नौका में बैठकर आगे चल पड़े। वहाँ उन्हें बहुत बड़ा द्वीप, जिसका नाम क्या था? श्रीलंका। उन्हें एक बहुत बड़ा द्वीप श्रीलंका मिला। उस समय अनुराधापुर सिंहल, यानी जो कि श्रीलंका में है, वहाँ की राजधानी था। अनुराधापुर सिंहल जो है कि श्रीलंका की राजधानी था। वहाँ के राजा का नाम था देवानाम पियतिसा। अनुराधापुर से आठ मील दूरी पर मिहिंताले नामक एक छोटा सा पहाड़ है। कहते हैं कि यहीं पर महिंद और देवानाम पियतिसा के बीच बैठक हुई थी। यानी महिंद और देवानाम पियतिसा जो थे, ये दोनों ही वहाँ पर बैठकर बातें किए थे।
महिंद ने लोगों को बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का उपदेश दिया। यह श्रीलंका में बौद्ध धर्म की उपस्थिति का उद्घाटन था। यानी सबसे पहले वे श्रीलंका में गए और वहाँ पर इन्होंने बौद्ध धर्म की स्थापना की, यानी कि उसका उद्घाटन किया। महिंद ने सिंहल के राजा को बौद्ध धर्म का अनुयायी बनाया। राजा के बौद्ध बनते ही प्रजा भी बौद्ध बन गई। जाहिर सी बात है बच्चों कि जब जिस राज्य का राजा बौद्ध धर्म अपनाएगा तो वहाँ की प्रजा भी बौद्ध धर्म को ही अपनाएगी। यह मिहिंताले राज स्थल बन गया है, यानी श्रीलंका में ये जो मिहिंताले रा मिहिंताले है वो आज एक तीर्थ स्थल बन गया है और बहुत ही दूर दूर से लोग वहाँ पर इसे देखने के लिए आते हैं। यहाँ पर अनेक धार्मिक स्मारक भी हैं जो वास्तव में महिंद की श्रीलंका में उपस्थिति के स्मारक हैं। महिंद सिर्फ पौधा ही नहीं ले गए, उन्होंने बुद्ध के पवित्र अवशेष भी भारत से मंगाए। यानी बचे कुचे जो छोटे छोटे अवशेष थे उन्होंने उसे भी मंगाया और वे बड़े बड़े डागोवा या मंदिरों में रखे गए। बुद्ध का दांत कैंडी के बहुत बड़े मंदिर में रखा गया। वहाँ का सबसे प्रसिद्ध मंदिर जो कैंडी था, बुद्ध का दांत उस मंदिर में रखा गया था। धीरे धीरे सिंहल में बौद्ध धर्म जीवन के हर अंग में समा गया, यानी कि सभी लोगों ने बौद्ध धर्म को अपना लिया। उनके नाटक, नृत्य, चित्र, संगीत, साहित्य, भाषा सब में बुद्ध के उपदेशों की रंगत समाई हुई है। कहते हैं कि सबसे पहले बुद्ध की मूर्तियाँ श्रीलंका में ही बनाई गई थीं। भारत में भी तब तक बुद्ध की मूर्तियाँ नहीं बनी थीं, पर सिंहल के शिल्पकार बड़े कुशल थे। उनकी बनाई हुई बुद्ध की मूर्तियाँ दूर दूर तक जाती थीं, जैसे कि बर्मा, थाई देश, कंबोज और चीन तक, और अन्य राज्यों में भी बुद्ध की मूर्तियाँ भेजी जाती थीं। कहते हैं थाई देश का प्रसिद्ध पन्ने का बुद्ध श्रीलंका में ही बनाया गया था। सिंहल में दीवारों पर चित्र बनाने की कला भी बहुत ज़्यादा विकसित हुई। सिंहल में दीवारों पर चित्र बनाए जाते थे जो बहुत ही ज़्यादा विकसित थे। सिंहगिरी या श्रीगिरी जैसे ऊंचे पहाड़ पर बने किले के नीचे अनेक चित्र बने हैं। वे अजंता के भित्ति चित्रों की तरह ही विश्वविख्यात हैं।
इस तरह से बोधि वृक्ष की एक शाखा ने बड़ा चमत्कार घटित हुआ। एक तरह से भारत के हृदय के एक अंश को ही स्थापित कर दिया। इस प्रकार श्रीलंका में, यानी कि दक्षिण देश में, बुद्ध यानी दक्षिण देश में बौद्ध धर्म को अपनाया गया। वहाँ पर बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार महिंद ने जाकर के किया और इस प्रकार भारत के दक्षिण छोर में यानी श्रीलंका में बौद्ध धर्म को अपना लिया गया और वहाँ पर जो भी राजा या फिर उनकी प्रजा थी, उन सबने ही बौद्ध धर्म को अपनाया। तो बच्चों, इस पाठ के माध्यम से यही संदेश दिया जा रहा है कि युद्धों का जो परिणाम होता है वो बहुत ही भयंकर होता है। यानी जब युद्ध होते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि युद्ध में बहुत से लोग मारे भी जाते हैं, बहुत से लोग घायल भी होते हैं और बंदी भी बनाए जाते हैं। लेकिन इसका परिणाम जो होता है वो बहुत ही भयानक होता है। अगर प्रेम, अहिंसा और शांति से दूसरों को अपना बनाया जा सकता है तो फिर हमें युद्ध की कोई भी आवश्यकता नहीं होती है। और गौतम बुद्ध के इन उपदेशों को संसार के कोने-कोने तक पहुंचाकर सम्राट अशोक ने भारत का नाम ऊँचा किया। सम्राट अशोक और भारत की इस धार्मिक सांस्कृतिक विरासत को हम अपने जीवन में भी उतारने की कोशिश करेंगे। यानी बिना लड़ाई किए, बिना युद्ध किए, बिना आ, किसी भी चीज़ को लेकर के लड़े, अगर वो चीज़ हमें प्यार से हासिल हो सकती है, वो चीज़ हमें प्यार से मिल सकता है, तो फिर हमें लड़ाई करने की या फिर युद्ध करने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।